सबसे पहले तो राम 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 भाई सभी भाइयों को। मैं राकेश बघेल स्वागत करता हूं आप सभी का आपके ही यूट्यूब चैनल DTC information पर। साथियों, DTC के सभी कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है। तेरह नवंबर को ip headquarter पर एक विशाल धरने का आयोजन किया गया है DTC कर्मचारी एकता यूनियन के द्वारा, जिसका उद्देश्य सभी कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों के अधिकारों के लिए संघर्ष करना है। इस धरने में सभी कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों की उपस्थिति अनिवार्य है। कुछ समय पहले यूनियन ने हमारी सभी समस्याओं और मांगों को ध्यान में रखते हुए DTC के एमडी महोदय को एक ज्ञापन सौंपा था, जिसमें स्पष्ट किया गया था कि अगर हमारे मुद्दों और मांगों पर कोई कदम नहीं उठाया गया तो हम एक महीने के अंदर फिर से धरना देंगे। तो साथियों, समय आ चुका है, अब हम सभी का यह कर्तव्य बनता है कि हम इस धरने में एकजुट होकर शामिल हों, ताकि हमारी आवाज़ इतनी बुलंद हो ना कि दिल्ली सरकार तक ही पहुंचे, बल्कि पूरे देश की सरकार को हमारी समस्याओं पर ध्यान देने के लिए मजबूर होना पड़े। यह धरना केवल एक प्रदर्शन नहीं है, बल्कि यह हमारी एकजुटता, साहस और अधिकारों के प्रति जागरूकता का प्रतीक है। हमारी यह लड़ाई किसी एक व्यक्ति की नहीं है, बल्कि उन हजारों कर्मचारियों की है जो अपनी मेहनत से दिल्ली के परिवहन तंत्र को चलाते हैं। हम सब जानते हैं कि हमने इस संगठन के लिए कितनी मेहनत की है, परंतु आज भी हमें हमारे हक से वंचित रखा गया है। हमारे अधिकारों की अनदेखी अब और नहीं सही जाएगी। यह धरना एक संदेश है कि हम सभी कर्मचारियों की समस्याओं को हल करने की आवश्यकता है। यह धरना पूर्णतः शांतिपूर्ण तरीके से और कानून के दायरे में रहकर किया जाएगा। हमें किसी भी प्रकार की हिंसा से बचना होगा। हम इस धरने में संयम और अनुशासन बनाए रखेंगे। हमें अपने हक के लिए आवाज़ उठानी है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हम कानून को तोड़ें। इस धरने का उद्देश्य शांतिपूर्ण प्रदर्शन के माध्यम से अपनी मांगों को सरकार और संबंधित अधिकारियों तक पहुंचाना है। एक दिन की छुट्टी लेकर बिना किसी सूचना दिए सभी साथी धरने पर आएं। अगर हम सब पच्चीस हज़ार की संख्या में इकट्ठा होकर इस धरने में शामिल होते हैं तो हमारी यह संख्या ही हमारे हक को दिलाने के लिए पर्याप्त होगी। संख्या में ताकत है और यह हमारी एकजुटता का प्रमाण होगी। यह संख्या दर्शाएगी कि हम सभी को अपने हक के लिए एकजुट हैं। दिल्ली में चुनाव का समय नज़दीक आ रहा है और कुछ असामाजिक तत्व इस धरने को भड़काने का प्रयास कर सकते हैं। हमें यह समझदारी से देखना है कि कोई भी हमारी शांति को भंग ना कर पाए। हमें उकसावे में नहीं आना है और ना ही किसी भी हिंसक गतिविधि में शामिल होना है। हमारा उद्देश्य अपनी मांगे रखना है, ना कि अशांति फैलाना।
यह धरना केवल संख्या नहीं बल्कि हमारी एकता का प्रतीक है। हमारे हक और अधिकारों की प्राप्ति के लिए यह सबसे सुनहरा अवसर है। अधिक से अधिक संख्या में आकर यह दिखाना है कि हमारी आवाज़ को अनसुना करना किसी के लिए आसान नहीं है। यह धरना हमें यह भी सिखाएगा कि एकजुटता और धैर्य से कैसे संघर्ष की नई दिशा दी जा सकती है। किन मांगों को लेकर यह धरना है, पहले वो ज्ञापन पत्र देख लेते हैं जो DTC कर्मचारी एकता यूनियन के द्वारा एमडी महोदय, सरकार, परिवहन मंत्री सब तक हमारी मांगें पहुंचाई गई हैं। कर्मचारियों की जरूरी मांगों और गंभीर समस्याओं के समाधान पर ध्यान न दिए जाने पर तेरह ग्यारह दो हज़ार चौबीस को DTC हेडक्वार्टर पर शांतिपूर्वक धरना प्रदर्शन की सूचना के संदर्भ में मान्यवर DTC कर्मचारी एकता यूनियन आपका ध्यान इस ओर दिलाना चाहती है कि सोलह दस दो हज़ार चौबीस को DTC हेडक्वार्टर पर विशाल धरना प्रदर्शन किया गया था। उस धरने में एमडी महोदय जी को यूनियन ने ज्ञापन दिया था, जिसका पत्र संख्या दो सौ नवासी बट्टे DTC के ई यू बट्टे चौबीस दिनांक सोलह दस दो हज़ार चौबीस थी। अभी तक DTC के उच्च अधिकारियों व दिल्ली सरकार ने DTC कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों की एक भी मांग पूरी नहीं की है और उनतीस दस दो हज़ार चौबीस को यूनियन का प्रतिनिधि मंडल एमडी महोदय श्री सचिन शिंदे जी से मिला था। उस मीटिंग में यूनियन ने फिर एमडी महोदय को ज्ञापन दिया था, जिसका पत्र संख्या दो सौ तिरानवे DTC के ई यू चौबीस दिनांक उनतीस दस दो हज़ार चौबीस थी। DTC कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों में इस बात को लेकर बहुत रोष है। यूनियन अधिकारियों और दिल्ली सरकार से निवेदन अपील करती है कि जल्द से जल्द DTC कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों की मांगें पूरी की जाएं, अन्यथा तेरह ग्यारह दो हज़ार चौबीस को यूनियन फिर से DTC मुख्यालय पर शांतिपूर्वक विशाल धरना प्रदर्शन करेगी। कर्मचारियों की जरूरी मांगें जो कि निम्नलिखित हैं। पहली, DTC विभाग में कर्मचारियों की तनख्वाह न मिलने से कर्मचारी आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं, जल्द ही जल्द से जल्द तनख्वाह दी जाए। दूसरी मांग, सभी अनुबंधित कर्मचारियों को स्थायी किया जाए। जब तक प्रक्रिया पूर्ण हो तब तक समान काम का समान वेतन DTC के अनुबंधित कर्मचारियों पर लागू किया जाए। DTC विभाग में अनुकंपा आश्रित के आधार पर DTC विभाग में 10 से 15 सालों से संभाग अनुबंध पर काम कर रहे हैं, संभागों को नियमित किया जाए। चौथा, पहले डिपो मैनेजर कॉन्ट्रैक्ट पर कार्यरत थे, अब उनको बेसिक प्लस डीए के हिसाब से वेतन दिया जा रहा है, उसी तर्ज पर DTC कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को बेसिक प्लस डीए लागू किया जाए। पांचवा है, DTC अनुबंध कर्मचारियों को टीए ट्रैवल अलाउंस नहीं दिया जाता है, यह लागू किया जाए क्योंकि अस्थायी कर्मचारियों का वेतन बहुत अधिक कम है, उन्हें टीए की बहुत अधिक आवश्यकता है, लेकिन स्थायी कर्मचारियों को ही टीए दिया जाता है। छठा है, डिम्स कंपनी DTC विभाग के साथ ही काम करती है। डिम्स विभाग में एक साल में पंद्रह सीएल दी जाती हैं और DTC विभाग में एक साल में आठ सीएल ही दी जाती हैं। डिम्स की तर्ज पर पंद्रह सीएल लागू की जाए। सातवां है, एक साल में DTC कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को सिर्फ तीन राज्य के अवकाश दिए जाते हैं, जबकि DTC विभाग में अठारह राज्य के अवकाश हैं, इनका भी भुगतान कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को मिलना चाहिए।
आठवां है DTC कर्मचारियों को ट्रांसफ़र उनके एड्रेस के हिसाब से 10 किलोमीटर के दायरे में एक ही जोन में होना चाहिए। एक कोने से दूसरे कोने में ट्रांसफ़र करने से भ्रष्टाचार और बेवजह की तानाशाही पर लगाम लगेगी। नौवा है ड्राइवर और कंडक्टर से साढ़े आठ घंटे की ड्यूटी निश्चित की जाए। यदि साढ़े आठ घंटे से अधिक ड्यूटी ली जाती है तो ओवर टाइम के नियम अनुसार डबल वेतन दिया जाए। दसवां है डिपो मैनेजर अपने कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों से कभी भी नहीं मिलते हैं और उनकी समस्या नहीं सुनते हैं। एक महीने में एक दिन सुनिश्चित किया जाए कि डिपो मैनेजर उस दिन सभी कर्मचारियों की समस्या को सुनेंगे और जायज़ समस्याओं का समाधान भी करेंगे। ग्यारहवा है यूनियन द्वारा प्रत्येक डिपो का निरीक्षण महीने में एक बार फिक्स किया जाए जिससे कि वह कर्मचारियों की समस्या सुन सके और जिसमें कि उस डिपो के डिपो मैनेजर रहने की व्यवस्था कराई जाए। बारहवा है DTC उच्च अधिकारियों द्वारा अड़तीस सौ पचास कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों की फ़ाइल परमानेंट करने के लिए परिवहन मंत्री दिल्ली सरकार को भेजी गई थी, जिसका फ़ाइल नंबर ज़ीरो सात डबल छः ज़ीरो चार एक एक ज़ीरो यह था। इस पर मंत्री महोदय ने यह प्रतिक्रिया दी कि इलेक्ट्रिक बसों में ड्राइवर कंपनी द्वारा उपलब्ध कराए जा रहे हैं, इसलिए DTC कॉन्ट्रैक्ट ड्राइवरों की नौकरी स्थायी करने की ज़रूरत नहीं है। इससे संवाहकों का कोई संबंध नहीं है, क्योंकि किसी कंपनी द्वारा संवाहक उपलब्ध नहीं कराए जा रहे हैं। यह DTC विभाग के अतः संवाहकों की नौकरी को तुरंत प्रभाव से स्थायी किया जाए। तेरहवा है DTC विभाग में कॉन्ट्रैक्ट के ड्राइवर और कंडक्टर पर बिना किसी जाँच पड़ताल की छोटी छोटी बातों पर आर्थिक दंड लगाया जा रहा है, जिसमें हमेशा हवाला पत्र संख्या दस तिरपन दिनांक चौबीस दस दो हज़ार अठारह का दिया जाता है। इस पत्र के आधार पर लगातार कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों पर शोषण किया जा रहा है, यह बंद होना चाहिए। चौदहवा है, जो एग्रीमेंट विभाग का कर्मचारियों के साथ प्रत्येक वर्ष रिन्यूअल कराया जाता है, इससे कर्मचारियों के संवैधानिक अधिकारों का हनन किया जा रहा है, जो कि शोषण का कारण बनता है। ऐसे गैर संवैधानिक, गैर ज़रूरी एग्रीमेंट को तत्काल प्रभाव से रद्द किया जाए। पंद्रहवा है, इलेक्ट्रिक बसों से बढ़ती हुई दुर्घटना को देखते हुए प्राइवेट कंपनी के ड्राइवर हटाकर DTC के अनुभवी ड्राइवरों को लगाया जाए और DTC के पेरोल पर ही रखा जाए, जिससे हमारी DTC के अनुभवी ड्राइवर बेरोजगार होने से बच सकें। सोलहवा है, चेंज ओवर ड्यूटी बंद की जाए। जो कर्मचारी डबल ड्यूटी करने का इच्छुक है उसको डबल ड्यूटी दी जाए और फिर उसको अगले दिन रेस्ट दिया जाए। व्हाट्सएप पर एक दिन पहले ही हाजिरी लगाने का नियम बंद किया जाए। सत्रहवा है, DTC विभाग में पहले स्टाफ बसें चलती थी जो सुबह जल्दी और देर रात को ड्राइवर और कंडक्टर कर्मचारियों को अपने स्थान पर छोड़ती थी। अब DTC विभाग ने स्टाफ बसें बंद कर दी हैं, ये स्टाफ बसें चलाई जाएँ। अठारहवा है, एक महीने में छब्बीस ड्यूटी करने पर कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को दिए जाने वाला प्रोत्साहन पुरस्कार जो कि पिछले पंद्रह वर्षों से वही दिया जा रहा है, उसमें कोई बढ़ोतरी नहीं की गई है। महँगाई और समय के अनुसार इसमें बढ़ोतरी की जाए, जो कि DTC के प्रत्येक कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों पर लागू किया जाना चाहिए। उन्नीसवां है, DTC विभाग में कंपनी एक्ट लागू किया गया है। उस आधार पर DTC विभाग में साठ परसेंट स्थायी कर्मचारी और चालीस परसेंट कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारी रखे जाने चाहिए, लेकिन DTC विभाग में सौ परसेंट संभाग कॉन्ट्रैक्ट पर रखे गए हैं, जो कि नियमों का उल्लंघन है।
इस धरने में हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है, पहले देख लेते हैं कि हमें क्या करना है। तेरह नवंबर को ip headquarter पर समय रहते हमें पहुँचना है। समय है सुबह दस बजे से शाम के पाँच बजे तक। सभी को दस बजे तक वहाँ पहुँच जाना है और कोई भी जो है वहाँ से आने की कोशिश ना करें कि मेरी दोपहर की हाजिरी है, मैं अपनी हाजिरी लगवा लूँगा, मेरी छुट्टी बच जाएगी। कुछ नहीं करना है, एक दिन की छुट्टी आपको करनी है और सुबह दस बजे से पाँच बजे तक आपको वहीं रहना है। दूसरा है शांतिपूर्ण तरीके से धरने में शामिल हो। तीसरा है अनुशासन और संयम बनाए रखें। चौथा है अपने साथियों को भी धरने में शामिल होने के लिए प्रोत्साहित करें। अब जान लेते हैं इस धरने में हमें क्या नहीं करना है। किसी भी प्रकार की हिंसा में शामिल ना हो। दूसरा है उकसावे में ना आए और किसी भी विवादित स्थिति से बचें। तीसरा है कानून को तोड़ने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें। हमें कानून का पालन करते हुए अपनी मांगों को प्रस्तुत करना है। इसमें हमारा लक्ष्य क्या है? हमारा लक्ष्य है हमें अपने अधिकार चाहिए और इसके लिए हम शांति और अनुशासन के साथ अपनी मांगों को प्रस्तुत करेंगे। हमारा यह धरना यह संदेश देने के लिए है कि हम अपने हक के लिए एकजुट हैं और हमारी आवाज़ को दबाया नहीं जा सकता। साथियों, यह मौका है कि हम सब एक होकर अपने हक के लिए आवाज़ उठाएं। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इस धरने में शामिल होकर अपनी ताकत दिखाएं। यह हमारे भविष्य और हमारे अधिकारों की अंतिम लड़ाई है। इसमें पीछे हटने का कोई सवाल ही नहीं है। उम्मीद करता हूँ आप सभी को मेरी बात समझ आ गई होगी और आप सभी जितने भी कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारी हैं अधिक से अधिक संख्या में ip headquarter तेरह तारीख को समय रहते जरूर पहुँचें। तो साथियों, यही संदेश मुझे देना था। मैं राकेश बघेल आपसे आज्ञा चाहता हूँ। मिलेंगे तेरह तारीख को ip headquarter पर। राम राम।